हेलो स्टूडेंट, आज हम क्लास 10th में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर शुरू करने वाले हैं और उस चैप्टर का नाम है Trigonometry. अब पहले ये जान लेते हैं कि Trigonometry क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। Trigonometry आपके क्लास 10th के साथ ही साथ 11th 12th में तो काम आएगा ही आएगा, मगर आप अगर किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं तो वहाँ पर भी Trigonometry एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। इसलिए Trigonometry को पढ़ना और अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है। तो आइए आज हम शुरू करते हैं Trigonometry. ठीक है, अब Trigonometry बेसिकली क्या होता है? ठीक है, तो Trigonometry दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है, एक है ट्रिग्नॉन और एक है मेट्रॉन। ठीक है, ट्रिग्नॉन का मतलब होता है ट्रायंगल और मेट्रॉन का मतलब होता है मेजरमेंट। तो ट्रायंगल और मेजरमेंट, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हम ट्रायंगल की जो साइड्स होंगी, जो एंगल्स होंगे, उसको क्या कर रहे होंगे? मेजर कर रहे होंगे। क्योंकि ट्रायंगल के पास में क्या होता है, उसकी साइड्स होती है, उसके एंगल्स होते हैं। इसका मतलब अगर हम कुछ मेजर कर रहे हैं ट्रायंगल के रिस्पेक्ट में तो क्या क्या उसको मेजर कर सकते हैं? उसकी साइड्स को और उसके एंगल्स को कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा, तो मैंने जो कहा उसको अगर हम लिखकर समझें कि Trigonometry दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है, एक है आपका ट्रिग्नॉन और एक है आपका मेट्रॉन। मेट्रॉन का मतलब होता है मेजरमेंट और ट्रिग्नॉन का मतलब होता है ट्रायंगल। ठीक है, अब ट्रायंगल के पास में क्या होती है? उसकी साइड्स होती हैं और उसके एंगल्स होते हैं। इसका मतलब Trigonometry मैथमेटिक्स में एक ऐसी ब्रांच है जहां पर हम ट्रायंगल की साइड और उसके एंगल को मेजर करते हैं। ठीक है, सिंपल है, आसान है। चलिए अब हम बात करते हैं कि इस ट्रायंगल के बारे में हमने प्रीवियस क्लासेस में, आप 10th में हैं, आपने 9th में, 8th में ट्रायंगल के बारे में पढ़ा होगा। तो ट्रायंगल एक्चुअली अगर हम उसको क्लासिफाई करें तो हम उसको उसके साइड्स के अकॉर्डिंग और उसके एंगल्स के अकॉर्डिंग क्लासिफाई करते हैं। ठीक है, अब उसके साइड्स के अगर अकॉर्डिंग हम उसको क्लासिफाई करते हैं तो हमने देखा कि इसका जो क्लासिफिकेशन होता है अकॉर्डिंग टू साइड्स या अकॉर्डिंग टू एंगल्स। ठीक है, अब साइड्स के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो आपने ऐसा ट्रायंगल देखा होगा जिसमें तीनों साइड्स क्या हैं, अलग अलग। तीनों साइड्स क्या हैं, अलग अलग। उसको हम क्या बोलते हैं, स्केलिन ट्रायंगल।
आपने ऐसा ट्रायंगल भी देखा होगा जिसमें दो साइड सेम होती हैं और एक साइड अलग होती है, यानी कि उस ट्रायंगल को हम क्या कहते हैं, आइसोसेलेस ट्रायंगल। ठीक है, साथ ही साथ आपने ऐसा ट्रायंगल भी देखा होगा जिसमें आपकी तीनों की तीनों साइड सेम होती हैं और उसे हम क्या कहते हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल। बात समझ में आई? इसका मतलब हमने अगर ट्रायंगल का क्लासिफिकेशन साइड के हिसाब से किया तो हमें तीन टाइप के ट्रायंगल दिखाई देते हैं। एक होता है स्केलिन ट्रायंगल जिसमें तीनों साइड्स की लेंथ अलग-अलग होती है, एक होता है हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल, एक होता है हमारा आइसोसेलेस ट्रायंगल। आइसोसेलेस ट्रायंगल की प्रॉपर्टी क्या है कि उसके तीन साइड में से दो साइड सेम होती है, और इक्विलेटरल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी क्या है कि उसकी तीन साइड जो होती हैं वो तीनों की तीनों सेम होती हैं। ठीक है, सिंपल है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अगर हम एंगल के हिसाब से क्लासिफिकेशन करें ट्रायंगल का, तो एक एंगल होता है एक्यूट एंगल, एक होता है ऑब्ट्यूज एंगल और एक होता है राइट एंगल। एक्यूट एंगल का मतलब होता है कि जो एंगल्स होंगे वो 90 डिग्री से कम होंगे। ऑब्ट्यूज एंगल का मतलब होता है कि कोई ऐसा ट्रायंगल अगर ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल है तो उसके जो तीन एंगल्स होंगे उसमें से कोई एक एंगल 90 डिग्री से ज्यादा होगा और बाकी दो एंगल्स जो होंगे वो क्या होंगे, एक्यूट एंगल होंगे। ठीक है, अगर हम बात करें कि राइट एंगल क्या होता है तो राइट एंगल में जो एक एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है और जो बाकी दो बचे हुए एंगल्स होते हैं वो एक्यूट एंगल होते हैं और उन दोनों का सम 90 डिग्री होता है। आप ये भी जानते होंगे कि ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है, 180 होता है। ठीक है, इसका मतलब ट्रायंगल को हमने साइड और एंगल के हिसाब से क्लासिफाई कर दिया। अब ये सारी चीजें मैं आपसे क्यों डिस्कस कर रहा हूं, मैं इसलिए डिस्कस कर रहा हूं कि आपको थोड़ा सा रिवीजन मिल जाए और साथ ही साथ जब मैं आपको यहां पर यह बात बताऊं कि जब हम Trigonometry पढ़ते हैं तो Trigonometry में हम एक स्पेसिफिक टाइप के ट्रायंगल के बारे में बात करते हैं और वो ट्रायंगल होता है राइट एंगल ट्रायंगल। अब उस राइट एंगल ट्रायंगल में कितनी साइड्स होंगी, तीन साइड्स होंगी। ठीक है, और उस राइट एंगल ट्रायंगल में एक एंगल क्या होगा, 90 डिग्री होगा, बाकी दो एंगल्स क्या होंगे, एक्यूट एंगल होंगे। उन दोनों एंगल का सम कितना होगा, 90 डिग्री होगा। ठीक है, अच्छा, यानी कि हम Trigonometry में जितने भी ट्रायंगल्स देखेंगे वो सारे के सारे क्या होंगे, राइट एंगल ट्रायंगल होंगे। ठीक है, तो ये सारी चीजें मैंने आपको क्लियर कर दी। अगर हम बात करें कि ट्रायंगल्स की, अगर हम बात करें ट्रायंगल्स की और हम अगर Trigonometry में पढ़ रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि Trigonometry में जो ट्रायंगल हम पढ़ते हैं वो बेसिकली क्या होता है, राइट एंगल ट्रायंगल होता है। तो राइट एंगल ट्रायंगल की अगर हम बात करें तो आपको ये पता होगा कि राइट एंगल ट्रायंगल को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। मैंने मान लिया कि ये ए है, ये बी है और ये सी है। यहां पर ये राइट एंगल कहां पर है, एंगल बी से। अब अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो है ये क्या है, थीटा है, तो जाहिर सी बात है कि ये वाला जो एंगल होगा ये 90 माइनस थीटा होगा। क्यों होगा? क्योंकि अगर ये न, ये 90 डिग्री है तो इन दोनों एंगल का जो सम होगा वो भी 90 होगा। तो अगर मैंने इसको थीटा माना है तो इसको मुझे क्या मानना पड़ेगा, 90 माइनस थीटा मानना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको कंफ्यूजन हो तो आप ये सोचो कि मैंने इस एंगल को अल्फा मान लिया, तो आपको पता होना चाहिए कि थीटा प्लस अल्फा जो होगा वो 90 डिग्री होगा, यानी कि अल्फा जो होगा वो 90 डिग्री माइनस थीटा होगा, ठीक है। इसलिए इस अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई, 90 माइनस थीटा आ गई। सिंपल है, आसान है। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि अगर ऑब्जर्वर जो है, अगर ऑब्जर्वर यानी कि आप या कोई व्यक्ति अगर इस ट्रायंगल को इधर से देख रहा है, तो अगर वो इधर खड़े होकर देखेगा तो इस थीटा के सामने वाली जो साइड होगी वो उस केस में आपका क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर, ठीक है। और यहां पर इस वाले एंगल के सामने जो साइड होगी वो आपके लिए कहलाएगा बेस। यानी कि अगर आप, जैसे अगर मैं अपनी बात करूं कि मैं यहां से देख रहा हूं, तो मैं जब यहां से देखूंगा तो सामने जो वॉल है वो मेरे लिए परपेंडिकुलर है और जहां मैं खड़ा हूं वो मेरे लिए क्या है, बेस है। तो अगर आप यहां से खड़े होकर देखेंगे तो ये आपके लिए बेस हो जाएगा और आपके सामने वाली जो वॉल होगी वो आपके लिए क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। अब अगर ये P है और ये B है तो ये जो साइड है जो कि इस ट्रायंगल की सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है उसे हम कहते हैं हाइपोटेन्यूज। अब हाइपोटेन्यूज सबसे लॉन्गेस्ट साइड क्यों होती है, ये भी आप पिछले क्लासेस में पढ़ चुके हैं। आपने पढ़ा होगा कि अगर किसी भी ट्रायंगल में जो भी एंगल होता है उस एंगल के सामने वाली साइड को वो रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि B के सामने H है, इस C के सामने P है और इस A के सामने ये BC वाला साइड है, यानी कि B, यानी कि बेस। फिर से सुनो, अगर मैं बोलूं कि एंगल थीटा के सामने क्या है P, 90 डिग्री के सामने क्या है H और 90 माइनस थीटा के सामने क्या है B। बात समझ में आई? अब आपको ये पता होना चाहिए कि ये 90 डिग्री है और इन दोनों में से जो भी ये एंगल होंगे ये एक्यूट एंगल होंगे, यानी कि 90 से कम होंगे। तो इन तीनों एंगल में सबसे बड़ा एंगल कौन सा हो गया, 90 डिग्री। और 90 डिग्री के सामने जो साइड होगी वो बाकी दो साइड से क्या होगी, सबसे बड़ी होगी। ये बात मालूम है आपको, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि यहां पर जब हम एंगल के बारे में बात करते हैं तो यहां पर Trigonometry रेशियो आ जाते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज आ जाते हैं। तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या-क्या होते हैं? एक होता है आपका साइन थीटा, एक होता है आपका कॉस थीटा और एक होता है आपका टेन थीटा। ठीक है। अच्छा, टोटल कितने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं? छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं, जिसमें से मैंने अभी आपको क्या लिखा, तीन लिखे। अब यहां पर अगर आप इसका रेसिप्रोकल कर दो, इसका रेसिप्रोकल कर दो, तो जब आप इसका रेसिप्रोकल करते हो तो ये क्या बनेगा, वन अपॉन साइन थीटा, ये बनेगा वन अपॉन कॉस थीटा, ये बनेगा वन अपॉन टेन थीटा। ठीक है, और यही वन अपॉन साइन थीटा को हम क्या बोलते हैं, कॉसेक थीटा। ठीक है, इसी वन अपॉन कॉस थीटा को हम क्या बोलते हैं, सेक थीटा। इसी वन अपॉन टेन थीटा को हम क्या बोलते हैं, कॉट थीटा। ठीक है, सिंपल है। अच्छा, अब आपको यह भी पता होना चाहिए कि जो टेन थीटा होता है वो एक्चुअली में होता है sine theta upon cos theta, और इसका रेसिप्रोकल होता है कॉट थीटा, यानी कि इसका उल्टा। अगर इसका उल्टा करेंगे तो यहां जो लिखा है इसका भी उल्टा होगा, तो ये क्या बन जाएगा, cos theta upon sine theta. यानी कि टेन थीटा अगर साइन अपॉन कॉस है तो कॉट थीटा क्या होगा, कॉस अपॉन साइन होगा। ठीक है, अब यहां पर इनकी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बारे में हम बात करते हैं कि इनकी रेशियोज क्या बनते हैं। ठीक है, आ जाते हैं यहां पर, इसको मैं यहां से हटाता हूं। अब यहां पर देखो, अगर मैं आपके सामने एक राइट एंगल ट्रायंगल बना दूं और मैं आपसे कहूं कि आप यहां से देख रहे हैं तो ये थीटा हो गया, ये 90 डिग्री है और ये 90 माइनस थीटा है। अब अगर आप यहां से देख रहे हैं तो ये आपका परपेंडिकुलर है, ये आपका बेस है और ये आपका हाइपोटेन्यूज है। ठीक है, अच्छा, अब हम बात करते हैं साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा की। इनकी जो रेशियोज हैं उनको याद करने का मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। पहला तरीका यह है कि जब भी आपको Trigonometry में साइन कॉस टेन की रेशियोज के बारे में जरूरत पड़े तो आप ये सोचना कि सर ने बोला था कि जो एसिड और बेस होते हैं उनकी कुछ पीएच वैल्यूज होती है। ठीक है, जो एसिड और बेस होते हैं उनकी कुछ पीएच वैल्यू होती है। तो आप साइन थीटा में लिख देना पीएच, पीएच। अब आपने ध्यान देना यह कि पी, बी और एच तीन चीजें ही हैं। तो अगर ये पीएच है तो ये हमने याद किया कि ये कितना होगा, बीएच। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि पीएच का मतलब है P upon H, BH का मतलब है बी अपॉन एच, और अभी मैंने आपको बताया कि जो टेन थीटा होता है वो साइन अपॉन कॉस होता है, यानी कि p upon h को अगर मैं b upon h से डिवाइड करूंगा तो h और h cancel हो जाएगा, तो बचेगा कितना, p upon b। Simple है, आसान है। यानी कि साइन थीटा क्या होता है, p upon h, cos theta क्या होता है, b upon h, और tan theta क्या होता है, p upon b। अब मुझे ये भी बात मालूम थी कि sine theta p upon h होता है, cos theta b upon h होता है और tan theta p upon b होता है। और मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया आपको कि साइन थीटा का अगर आप उल्टा कर दो तो आपको क्या मिलता है, कॉसेक थीटा। यानी कि अगर मैं कॉसेक थीटा लिखूंगा जो कि साइन थीटा का उल्टा होता है, रेसिप्रोकल होता है, तो इसका भी उल्टा करेंगे तो ये मुझे मिलेगा h upon P। इसका उल्टा करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, सेक थीटा, यानी कि इसका उल्टा करेंगे तो हमें मिलेगा h upon B। Simple है। टेन थीटा का उल्टा करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, कॉट थीटा, और इसका उल्टा करेंगे तो हमें मिलेगा b upon P। हाँ या ना? यानी कि आपकी टोटल छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज जो हैं, जो कि हैं sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट, उनका वैल्यू आपको पता चल गया। ठीक है, आसान है, इजी है। चलो तो आगे बढ़ते हैं। अब मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। अब दो तरीके बताने में जो दूसरा तरीका था वो क्या था, वो यहां पर देखो, आपने लिखा यहां पर साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा। ठीक है, अब ये जो तरीका है ये आमतौर पे बहुत सारे बच्चों का ये मानना है कि ये तो हिंदी मीडियम के बच्चों को याद करने का तरीका है, बट ऐसा कुछ नहीं है। आपको सिर्फ याद रखने के लिए एक तरीका बताया जा रहा है, ये हिंदी और इंग्लिश मीडियम से इसका कोई लेना देना नहीं है। ध्यान से देखिएगा कि पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है, क्या कहा मैंने, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। तो ये जो आया ये आपके साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा की रेशियोज आ गए। बात समझ में आई आपको, कैसे याद किया मैंने, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, और उनका डिवीजन ले लिया मैंने, तो मुझे मिल गया sine theta P upon H, cos theta B upon H और tan theta P upon B. अब मुझे मालूम है कि साइन का रेसिप्रोकल होता है कॉसेक, तो इसका रेसिप्रोकल कर देंगे, इसका रेसिप्रोकल होता है सेक, तो इसका रेसिप्रोकल कर देंगे, इसका रेसिप्रोकल होता है कॉट, तो इसका रेसिप्रोकल कर देंगे, तो मुझे कॉसेक मिल जाएगा, सेक मिल जाएगा और कॉट मिल जाएगा। सिंपल है, आसान है। चलो तो ये भी आपको क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं और कुछ नई चीजें सीखते हैं। अब यहां पर एक चीज जो बार-बार आपको शायद परेशान कर रही हो या परेशान करनी चाहिए थी, वो है कि सर ये जो एंगल आपने कहा, ये एंगल एक्चुअली में क्या होता है? ये जो आपने एंगल कहा ये एक्चुअली में क्या होता है, ये कहां से आता है? तो ध्यान से देखो, अगर मैं आपसे कहूं कि क्या आप पॉइंट के बारे में जानते हैं तो आप कहेंगे हाँ मैं पॉइंट के बारे में जानता हूं। ठीक है, अगर इस पॉइंट से मैंने एक रे खींचा तो रे को भी आप समझते हैं कि क्या होता है? हाँ जानते हैं। अब मैंने इसका नाम दे दिया ओ, इसका नाम दे दिया ए। अगर मैं इस रे को, अगर मैं इस रे को इस ओ पॉइंट के अबाउट रिवॉल्व करता हूं और मान लो मैं यहां इसको लेके चला जाता हूं और यहां पर लाके इसको रोक देता हूं और इसका नाम दे देता हूं बी, और इस पॉइंट को मैं इससे जोड़ देता हूं, तो ये भी एक नई रे बन गई, ये भी एक नई रे बन गई। तो ये जो जर्नी हुई यहां से लेकर यहां तक जाने के बीच में जो जर्नी हुई, इस जर्नी को ही हम क्या कहते हैं? एंगल कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं? एंगल कहते हैं। यहां से आपने शुरुआत की थी, इस चीज को हम कहते हैं इनिशियल साइड। ठीक है, यहां पर आप एंड करते हैं तो इसका नाम है टर्मिनल साइड। ठीक है, अच्छा इसी रे को आपने रोटेट किया होगा, तो जब आपने इसको रोटेट किया होगा तो ये अलग अलग टाइम पे अलग अलग पोजीशन पर होगी। तो इसी रे को जब आप रोटेट कर रहे होते हैं तो उसे हम कहते हैं जनरेटिंग लाइन। उसे हम क्या कहते हैं? जनरेटिंग लाइन। और ये जो यहां पर गैप नया आपको दिख रहा है उसे हम डिनोट करते हैं थीटा से ट्रेडिशनली। नहीं तो अगर आप आगे जाएंगे और आपको एक से ज्यादा जगह एंगल को रिप्रेजेंट करना होगा तो आप उसमें थीटा, अल्फा, बीटा, गामा भी ले सकते हैं, मगर जनरली और ट्रेडिशनली लोग एंगल के लिए, एंगल को रिप्रेजेंट करने के लिए थीटा का यूज करते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं ये चीज भी आपको क्लियर होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं और कुछ नई चीजें जानते हैं। आपकी Trigonometry, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज की बात करते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज की बात करते हैं। और आपको मालूम होगा कि अगर कोई राइट एंगल ट्रायंगल है, हम यहां से देख रहे हैं, ये मेरा P है, ये मेरा B है और ये मेरा H है। अच्छा, एक चीज मैं और क्लियर कर दूं कि अगर आप यहां से देख रहे हैं तो ये आपका परपेंडिकुलर हो जाएगा और ये आपका बेस होगा। बट अगर आप यहां से देख रहे हैं, अगर आप यहां से देख रहे हैं तो उस केस में फिर ये आपका क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर, और ये आपका क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। इसका मतलब मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि ट्रायंगल में आप या तो यहां से देखते हो या तो आप यहां से देखते हो, तो बस P और B में इंटरचेंज होता है। H हमेशा क्या रहेगा उस ट्रायंगल का, सेम रहेगा। बात समझ में आई आपको? ठीक है। अच्छा, अब हम बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज के बारे में, बट इसके पहले हम आपसे ये बात करेंगे कि आपने पाइथागोरस थ्योरम पढ़ा होगा बचपन में।
और पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है? वो कहता है कि p square plus b square जो होता है वो एच स्क्वायर के बराबर होता है। P square plus b square is equal to क्या होता है? एच स्क्वायर के बराबर होता है। यानी कि ये जो चीज है ये हमने पढ़ी हुई है, ये हमें ऑलरेडी मालूम है, ये हमारे लिए कोई नई चीज नहीं है। अब अगर मैं आपसे कहूं कि इस पूरी की पूरी इक्वेशन को आप एच स्क्वायर से डिवाइड कर दो तो आपको क्या दिखाई देगा? P upon H का whole square, B upon H का होल स्क्वायर और h upon h का होल स्क्वायर दिखाई देगा। क्या किया मैंने कि जो पाइथागोरस थ्योरम था उसी को मैंने पूरी इक्वेशन को एच स्क्वायर से डिवाइड कर दिया तो मुझे ये मिल गया। अब आपको पता होगा पी एच यानी कि साइन थीटा और उसका स्क्वायर हो रहा है साइन स्क्वायर, बी एच यानी कि कॉस थीटा और इसका स्क्वायर हो रहा है यानी कि कॉस स्क्वायर थीटा, और एच अपॉन एच तो क्या होता है वन, और वन का स्क्वायर कितना होता है वन ही होता है। तो ये आ गया आपका sine square theta plus cos square theta, जिसे हम क्या कहते हैं, पहली आइडेंटिटी कहते हैं। तो ये आपकी पहली आइडेंटिटी है। मेरे हिसाब से आप बात करें तो लोग कहते हैं कि आइडेंटिटी तो बहुत सारी है, मगर मेरा कहना है कि एक ही आइडेंटिटी है, हम उसी के साथ ना मैनिपुलेशन करते रहते हैं, उसी चीज को हम बार बार इधर से उधर करते हैं तो हम नई नई चीजें बना लेते हैं, मगर ये है एक ही चीज मेरे हिसाब से। आगे बढ़ते हैं। अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो p square plus b square plus h square यहां लिखा था, p square plus b square is equal to h square लिखा था, अगर आप इसे एच स्क्वायर से ना डिवाइड करके पी स्क्वायर से डिवाइड कर दें, ध्यान से देखो, अगर आप पी स्क्वायर से डिवाइड करोगे तो ये पी अपॉन पी का स्क्वायर हो जाएगा, पी अपॉन पी का स्क्वायर हो जाएगा, ये हो जाएगा बी अपॉन पी का स्क्वायर और ये हो जाएगा एच अपॉन पी का स्क्वायर। ठीक है, हाँ या ना? अब आपको पता होना चाहिए पी अपॉन पी तो वन होता है, वन का स्क्वायर वन होता है। अच्छा, ये बी अपॉन पी लिखा है और आपको मालूम है पी अपॉन बी क्या होता है? पी अपॉन बी होता है टेन थीटा, ये उसका उल्टा है, यानी कि ये क्या बनेगा कॉट थीटा और उसका स्क्वायर क्या हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा। अब देखो यहां पर दिख रहा है पीएच, पीएच यानी कि साइन थीटा, बट ये तो उसका उल्टा लिखा है, पी अपॉन एच नहीं लिखा, ये एच अपॉन पी लिखा है, यानी कि साइन थीटा का उल्टा है, यानी कि ये क्या हो जाएगा आपका कॉसेक स्क्वायर थीटा। तो ये आपकी एक दूसरी आइडेंटिटी तैयार हो गई। हाँ या ना, समझ में आया? उसी तरह से अगर आप इस p square plus b square is equal to h square में अगर आप किससे डिवाइड कर दो, बी स्क्वायर से डिवाइड कर दो, तो ये क्या बनता है p upon B का स्क्वायर, ये क्या बनता है आपका b upon B यानी कि वन तो वन, और ये बनता है h, आपका h upon B का होल स्क्वायर। तो अगर मैं इसको ध्यान से देखूंगा तो मुझे यहां पर मिलेगा p upon B तो क्या होता है टेन थीटा, यानी कि टेन स्क्वायर थीटा मिलने वाला है, तो ये one plus tan square theta, is equal to h upon b. अच्छा बी एच, बी एच क्या होता है? कॉस थीटा, ये एच अपॉन बी है यानी कि उल्टा है, यानी कि कॉस थीटा का उल्टा क्या होता है? सेक स्क्वायर थीटा, यानी कि यहां पर आ जाएगा सेक स्क्वायर थीटा। तो ये आपकी तीसरी आइडेंटिटी आ गई। ठीक है, बात समझ में आ रही है आपको? आप इस आइडेंटिटी को इस तरह से भी देख सकते हो कि अगर sine square theta plus cos square theta is equal to one है, तो अगर आप इस पूरी इक्वेशन को साइन स्क्वायर थीटा से एक बार डिवाइड कर दो तो आपको एक नई चीज मिल जाएगी। अगर आप इस पूरी इक्वेशन को कॉस स्क्वायर थीटा से डिवाइड कर दो तो आपको एक दूसरी आइडेंटिटी मिल जाएगी। ठीक है, तो आप चाहो तो इसको ऐसे याद रखो कि sine square theta plus cos square theta one होता है, one plus tan square theta sec square theta होता है, one plus cot square theta cosec square theta होता है। या तो आप इसको ऐसे याद रखो, मगर ऐसे आपको याद करना तो पड़ेगा। और इनिशियली आप p square plus b square is equal to h square से इसको याद रख सकते हो कि अच्छा ये एक्चुअली में आया कहां से। अगर आप कभी भूल जाओ या कभी आपको क्लियर ना हो रहा हो तो आप यहां से इसको ड्राइव करके भी जल्दी जल्दी देख सकते हो। मगर मेरा मानना यह है कि जब आप इसको यूज करोगे बार बार न्यूमेरिकल में तो ये वैल्यूज आपको अपने आप याद हो जाएंगी। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब एक एग्जाम्पल देखते हैं, एक छोटा सा एग्जाम्पल देखते हैं। मान लो कि आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल दिया है, ये है ए, ये है बी, ये है सी, और आपको बोला है कि ए बी जो है वो थ्री है, बी सी जो है वो फोर है, और आपसे बोल रहे हैं कि फाइंड ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। ठीक है, आपसे बोल रहे हैं कि सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकालो। तो मैंने ये कहा कि ए बी की लेंथ जो है वो तीन है और बी सी की जो लेंथ है वो यहां पर चार है, और अगर मैं इसको थीटा मान लेता हूं तो अगर ये तीन है ये चार है तो सॉल्व करने पे ये मुझे क्या मिल जाएगा, पांच मिल जाएगा। कैसे मिला आपको मालूम होना चाहिए कि थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का square is equal to A C का स्क्वायर होगा। तीन का स्क्वायर हो गया नौ, ये हो गया सोलह, और इसका अगर स्क्वायर हटाएंगे तो यहाँ स्क्वायर रूट आ जाएगा, ये आ जाएगा ए सी। पच्चीस का रूट लोगे तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, पांच मिलेगा। ठीक है, अच्छा बहुत सारे बच्चों को ये लगता है कि सर वो 16 प्लस 9 25 हुआ और 25 का स्क्वायर रूट लेंगे तो प्लस माइनस पांच आना चाहिए। तो प्लस माइनस पांच क्यों नहीं लेंगे, हम प्लस पांच इसलिए ले रहे हैं क्योंकि ये लेंथ है और लेंथ कभी भी नेगेटिव नहीं होती है। बात समझ में आ रही है आपको? ठीक है, तो ये एसी कितना आ गया, पांच आ गया। ठीक है, मैं आपको आगे चल के ट्रिपलेट्स के बारे में बताऊंगा कि आप कैसे ट्रिपलेट्स खुद से बना सकते हो और उसको याद कैसे रखना है आसानी से। ठीक है, अच्छा तो ये तीन चार और पांच हो गया। अगर हम बात करें कि मुझे सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज चाहिए तो sine theta कॉस थीटा और टेन थीटा, ठीक है। अब मुझे मालूम है साइन थीटा होता है पी एच यानी कि पी अपॉन एच, ये होता है बी अपॉन एच और ये होता है पी अपॉन बी। तो ये मेरे लिए पी है, ये मेरे लिए बी है और ये मेरे लिए एच है। तो पी अपॉन एच के हिसाब से थ्री बाई फाइव हो जाएगा, ये ये हो जाएगा मेरे लिए फोर बाई फाइव और ये हो जाएगा मेरे लिए थ्री बाई फोर, ठीक है। अगर मैं इनका रेसिप्रोकल कर दूंगा तो मुझे यहां से मिलेगा कॉसेक थीटा, यहां से मिलेगा सेक थीटा और यहां से मिलेगा कॉट थीटा। तो यहां पर मुझे रिजल्ट क्या मिलने वाला है, फाइव बाई थ्री, ये मिलेगा फाइव बाई फोर और ये मिलेगा फोर बाई थ्री, ठीक है। तो आपने इसमें इस क्वेश्चन के हिसाब से सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकाल लिए, ठीक है। चलिए एक और सवाल देखते हैं, छोटा सा छोटा सा एग्जाम्पल ले रहे हैं। मान लो आपके पास में एक छोटा सा ट्रायंगल दिया और उसने आपसे कहा कि ये ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, कहां से, एंगल बी से, जिसमें आपसे कहा है कि ए बी की लंबाई तीन है और ए सी की लंबाई पांच है और आपसे बोल रहा है कि find one minus tan square theta upon one plus tan square theta, जिसमें ये एंगल जो है ये थीटा है। कैसे करोगे इस सवाल को, ध्यान से देखो। अगर मैं आपसे कहूं कि यहां पर इसकी लेंथ तीन है और इसकी लेंथ पांच है तो मुझे मालूम है कि इसकी लेंथ चार होगी। अभी थोड़ी देर पहले हमने किया भी, तो हम टाइम भी बचा सकते हैं। अच्छा, अब हमें मालूम है कि अगर मैं टेन थीटा निकालूंगा तो ये P है, ये B है और ये H है, और मेरे लिए टेन थीटा होता है P upon B, यानी कि थ्री बाय फोर, तो ये थ्री बाय फोर आ गया। अब मुझे जो चाहिए उसमें अगर मैं वैल्यू पुट कर दूं कि one minus tan square theta upon one plus tan square theta क्या होगा, यानी कि वन माइनस थ्री बाय फोर का होल स्क्वायर और वन प्लस थ्री बाय फोर का होल स्क्वायर। अच्छा, थ्री बाय फोर का होल स्क्वायर होगा वन माइनस नाइन बाय सिक्सटीन और ये होगा वन प्लस नाइन बाय सिक्सटीन, ठीक है। अच्छा, आप जब एलसीएम लोगे तो सोलह में से नौ गया तो बचेगा सेवन बाय सिक्सटीन और ये बनेगा आपका सिक्सटीन प्लस नाइन यानी कि twenty five, twenty five by sixteen, और सिक्सटीन सिक्सटीन दोनों का बेस सेम है, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये बनेगा सेवन बाय ट्वेंटी फाइव। यानी कि इस सवाल का जवाब भी आपने बहुत आसानी से दे दिया। अब मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि इस सवाल का जवाब आप इतनी आसानी से इसलिए दे पा रहे हो क्योंकि आपके कंसेप्ट्स जो हैं वो क्या हैं, क्लियर हैं। अगर आपको मालूम है कि एक्चुअली में sine, cos, tan, cosec, sec, cot क्या होता है, उनके रेशियो क्या होते हैं, P upon H, B upon H, P upon B क्या होता है, तो आप किसी भी सवाल का जवाब बहुत ही आसानी से दे सकते हो, ठीक है। तो आज के सेशन में इतना ही रखते हैं और नेक्स्ट सेशन में कुछ नई चीजें सीखेंगे, ठीक है। चलिए।